हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका Wisdom Wings IAS में। और आज मैं एक लेसन आपके लिए लेके आया हूँ। और लेसन क्या, ये एक तरीके का डिस्कशन है जो एक तरीके का हेल्थ अवेयरनेस भी है, जो सारे लोगों के लिए, सभी लोगों के लिए ज़रूरी है ये जानना। और ये साइंस एंड टेक्नोलॉजी जो पार्ट है आपका प्रीलिम्स का और मेंस का, उसमें भी ये आपको कुछ इन्फॉर्मेशन, अ, जो इसमें है वो आपको पूछा जा सकता है upsc के द्वारा, bpsc के द्वारा, चाहे किसी भी pcs एग्जाम या in fact one day exams में ये चीज़ें पूछी जा सकती हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। मैं हूं subhashmishra, आपका दोस्त, होस्ट और कोच यहाँ पे। और जो टॉपिक आज मैं लेके आया हूँ वो ये है कि why mustard oil banned in the USA and Europe. USA and Europe में जो सरसों का तेल है, mustard oil है, उसको क्यों बैन करके रखा गया है। और ये बैनिंग जो है, ये मैं आपको बता दूं बिल्कुल क्लियरली कि ये बैनिंग खाने के तेल के यूज करने के लिए है, ना कि लगाने और उसको बाहरी, अ, तत्व के तौर पे, एलिमेंट के तौर पे यूज करने में। तो इसको आप बाहरी किसी भी तरीके से यूज कर सकते हो, लेकिन खाने में इसको जो वहाँ की एफडीए है, फूड एंड ड्रग एडमिनिस्ट्रेशन जो है वहाँ की, उसने इसको बैन करके रखा हुआ है। तो ये एक बहुत ही, अ, गजब की जानकारी, और मुझे तो ये अजीब लगा जान के, क्योंकि हम लोग तो जो हमारा एशियन सोसाइटी है और इंडियन सोसाइटी है खासकर, उसमें सरसों के तेल को काफ़ी महत्व दिया जाता है। तो इरेस्पेक्टिव ऑफ एनीथिंग, देखिए इस पे भारत सरकार ने कहीं से भी बैन लगा के नहीं रखा है। इस पे हमारी सरकार ने किसी भी तरीके का अभी तक कोई भी रेड अलर्ट नहीं जारी किया है। लेकिन जो अमेरिका की सरकारें हैं या यूरोप की सरकारें हैं, उन्होंने इसको बैन करके रखा हुआ है। तो let's see कि ये टॉपिक क्या है और इसमें जो चीज़ें हैं और इसका जो सोर्स है, हमने न्यूज़ 18 और अदर न्यूज़पेपर्स और रिसर्च जर्नल से भी हमने इसको वेरीफाई किया और उसमें ये पाया कि ये चीज़ें हर जगह ये चीज़ें बताई गई हैं। तो जीएस पेपर 3 मेंस में आपको ये काम आएगा और प्रीलिम्स के लिए जानकारी बिल्कुल ही लाभदायक है आपके लिए। तो let's start. तो हम बाइलिंगुअल रखेंगे अपनी भाषा को और एज शॉर्ट एज पॉसिबल हम इसको कंप्लीट करेंगे। तो जो mustard oil है, जो सरसों का तेल है, उसका सिग्निफिकेंस क्या है? देखिए, ये वैल्यू किया जाता है एशिया में, पूरे के पूरे एशियन कॉन्टिनेंट, जिसमें कि इंडिया, थाईलैंड और पाकिस्तान जैसे कंट्रीज में ये कुकिंग के लिए, खाना बनाने के साधन के तौर पे और मेडिसिनल प्रॉपर्टी के लिए भी यूज किया जाता है। यहाँ तक कि आपको पता होगा कि बच्चों के पालन पोषण में जो हमारे परिवार हैं, जो छोटे से छोटे और बड़े से बड़े परिवार हैं, उनमें सरसों तेल यूज किया जाता है और इसको बहुत ही अच्छा माना जाता है। जबकि बैन किया गया ये यूएसए में, कनाडा में, यूरोप में, ये ह्यूमन कंजम्पशन के लिए, अ, बैन किया हुआ है। और इसका रीजन क्या है? रीजन ये है कि इसमें हाई Euricic Acid होता है। यूरिचिक भी बोलते हैं इसको, पढ़ते हैं, या यूरिसिक भी आप पढ़ सकते हो। तो E R U C I C acid, erucic acid इसमें बहुत ज़्यादा पाया जाता है। अब देखिए euricic Acid ये क्या है जिसके चलते इसको वेस्टर्न कंट्रीज ने बैन करके रखा हुआ है। Euricic Acid जो होता है वो 22 कार्बन मोनोसैचुरेटेड फैटी एसिड है जो कि ऑयल रिच सीड में पाया जाता है और ये ब्रासिकेई फैमिली जो होती है प्लांट्स की उसमें पाया जाता है, जिसमें से कि एक रेप सीड जो तोरी होता है और जो mustard oil है उसमें ये पाया जाता है। और ये मेजर कंपोनेंट है mustard oil का, रेप सीड ऑयल का। और इसके अतिरिक्त इसको आप ब्रोकली जो हम खाते हैं उसमें भी, ब्रसेल्स में, स्प्राउट्स में, आ, काले में, वॉल फ्लावर्स, इन सब चीज़ों में पाया जाता है, जो कि बहुत ही यूजुअल नहीं है हमारे यहाँ पे। लेकिन ब्रोकली वगैरह और ये सब चीज़ें जो है वेस्टर्न कंट्रीज में काफ़ी ज़्यादा फेमस है। तो केवल mustard oil को बैन करना कहाँ तक उचित है, I don't know, और ये एफडीए वाले जानते होंगे कि इसमें क्या कंटेंट है और कितने लेवल का है, तो हम उस चीज़ में नहीं जाते हैं, उस टेक्निकलिटीज़ में। और इसका जो यूज होता है, जो बेसिकली euricic Acid जो इसमें कंपोनेंट है जिसके चलते बैन किया गया mustard oil को और सरसों के तेल को, ये यूज किया जाता है केमिकल इंडस्ट्रीज में। तो जो आपको पता है कि केमिकल इंडस्ट्रीज की जो भी चीज़ें हैं, चाहे वो ग्रीस हो चाहे ऑयल्स हो, वो हम कार ट्रक और ये इन सब चीज़ों में, मशीनों में यूज करने वाली चीज़ें ह्यूमंस कंजम्पशन के लिए बिल्कुल सही नहीं मानी जाती हैं, because these are mineral oils. जो मिनरल ऑयल्स होती हैं वो एक्सटर्नल यूज़ के लिए होती हैं, और जो अदर इंडस्ट्रीज हैं जैसे कि ब्यूटी प्रोडक्ट्स के लिए, तो ये भी एक्सटर्नल चीज़ के तौर पे ही हम इसको यूज़ कर सकते हैं। तो euricic Acid का जो हेल्थ रिस्क है वो सबसे बड़ा जानना ज़रूरी है हमारे लिए। और ये क्या है कि इम्प्रॉपर मेटाबॉलिज्म, जो आपको खाना पचाने या खाना पचने में जो होता है, ये बहुत ज़्यादा दिक्कतें कर सकता है और बहुत तरीके की बीमारियों को ये ला सकता है। इससे भी ज़्यादा जो सबसे खतरनाक इसमें वार्न किया गया है वो ये है कि हार्म टू ब्रेन सेल्स, जो दिमाग का सेल है उसको हार्म करता है, और मेंटल डिसऑर्डर्स इसको लाता है, फैट एक्यूमुलेशन, ये इस चीज़ में मोटापा बढ़ाने में, मेंटल डिसऑर्डर्स में, आप जानते होंगे कि यहाँ पे भी बहुत सारे डिमेंशिया और इन सब चीज़ों के पेशेंट्स होते हैं, तो उन चीज़ों में ये बहुत ही ज़्यादा हार्मफुल ये बताया जा रहा है अमेरिका और यूएसए के एफडीए के द्वारा। जो लेबलिंग और एक्सेप्शंस हैं mustard oil को जो यूज़ किया जाना है यूएसए में लेवल किया जाता है इसको एक्सटर्नल यूज़ के लिए, बाहरी यूज़ के लिए आप इसको यूज़ कर सकते हैं। और जो स्किन और हेयर केयर फॉर्मुलेशन है, जैसे जो, जो सर के तेल में, जो बालों में लगाने वाला यूज करने वाला तेल होता है, जो स्किन पे, जो, जो चमड़े पे लगाने वाला होता है, उसके लिए इसको अलाउ कर रखा है, लेकिन खाने के लिए बिल्कुल बैन कर रखा है उन लोगों ने, राइट। इसका जो alternative उन्होंने दिया है कि क्या यूज़ करेंगे, तो वहाँ पे तो बहुत सारी चीज़ों को यूज़ किया जाता है और बहुत ही हाई एंड, बहुत महंगे तेलों का भी यूज़ किया जाता है, बट उन्होंने जो एक सस्ता उपाय बताया है वो ये है सोयाबीन ऑयल। जो सोयाबीन का ऑयल होता है उसको काफ़ी वाइडली यूज़ करते हैं वो कुकिंग में खाना बनाने में banned रीजंस में। और इसका जो रीज़न है, जो सोयाबीन ऑयल होता है उसका जो रीज़न है यूज करने का वो ये है कि ये ओमेगा थ्री और ओमेगा सिक्स फैटी एसिड्स में बहुत रिच होता है और इसके अतिरिक्त ये कोलेजन जो प्रमोट होता है उसको कोलेजन प्रमोशन में बहुत हेल्प करता है और ब्रेन डेवलपमेंट में ये एड करता है। तो उन्होंने जो रिप्लेस किया है वो बहुत ही साइंटिफिक तरीके से रिप्लेस किया है। mustard oil को उन्होंने रिप्लेस कर दिया है सोयाबीन ऑयल से। तो ये omega three omega six fatty acid वैसे भी आप जानते होंगे कि these are very good sources जो कि मछली के तेल में और बाकी सारी चीज़ों में भी पाया जाता है, ओमेगा के डिफरेंट डिफरेंट जो एलिमेंट्स हैं वो। तो कोलाजन भी एक बहुत ही ज़बरदस्त चीज़ होती है, ब्यूटी के लिए भी यूज़ किया जाता है इसको और बहुत सारे जो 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 सप्लीमेंट्स हैं उसमें यूज़ किए जाते हैं पोषण के लिए, जिसमें पर्टिकुलरली ब्रेन के का पोषण हो, चाहे चमड़े का पोषण हो, चाहे सुंदरता बढ़ाने के लिए हो, ब्रेन डेवलपमेंट के लिए उसको लिए यूज़ किया जाता है। और इसमें सोयाबीन ऑयल में विटामिन ई भी होता है, जो आप जानते हो कि विटामिन ई का भी यूज़ बहुत ज़्यादा ब्यूटी प्रोडक्ट्स में इंटरनली एक्सटर्नली किया जाता है। विटामिन ई की गोलियां भी आती है और ये स्किन और हेयर हेल्थ के लिए बहुत ही बेनिफिशियल माना जाता है। तो सोयाबीन ऑयल को इन्होंने क्या करा है, इधर ये कंप्लीट पैकेजिंग करा है। लेकिन अगर आप देखें तो सोयाबीन बेसिकली क्या है कि वेस्टर्न कंट्रीज में ज़्यादा उगता है, रादर जो मस्टर्ड है वो हमारे कंट्रीज में और एशियन कंट्रीज में ज़्यादा पाया जाता है। तो एक थोड़ा सा ये भी हो सकता है कि बहुत सारे इसमें जो कमर्शियल इंटरेस्ट हैं वो भी हो सकते हैं, बट उस पर रिसर्च किया जाना अभी बाकी है और इस तरीके का डेटा अभी मेरे पास या हमारे पास उपलब्ध नहीं है जो कि नॉर्मली हम उसको देख सकें। अब ये क्या है कि global initiatives to address safety, safety के लिए उन्होंने क्या किया है कि research and development R and D पे काम कर रहे हैं ये कि किस तरीके से हम mustard oil में euricic Acid को कम कर सकते हैं। जैसे कि आपको पता होगा कि बहुत तरीके का भी साधन निकलता है जिसमें कि हम जो जेनेटिक इंजीनियरिंग है जीएम क्रॉप यूज करके हम उसको कर सकते हैं, बट अगेन इंडिया में जीएम क्रॉप भी बैन है, ये भी आपको पता है। तो जो इसका जो कैनोला एक तरीके का alternative है, रेपसीड का alternative है कनोला, जो कि लो euricic Acid जो आपका होता है तोरी का तेल जिसको बोलते हैं, तोरी का पेड़ जो बोलते हैं, उसको कल्टीवार में कनोला का यूज करते हैं। वो ये नाइनटीन फिफ्टीज में इन्होंने डेवलप किया और कनाडा वगैरह में इसका बहुत ज़्यादा यूज होता है कैनोला का। तो कैनोला को ये करते हैं जिसमें कि euricic Acid बहुत कम होता है और उसका हम करते हैं। लेकिन हमारे यहाँ इस तरीके की कोई भी प्रोसेसिंग उपलब्ध नहीं है। हम इसको मिल में जो है यूज ले जाते हैं तोरी को या बाकी जो आपका सरसों का तेल होता है और उसको जिसको पेड़ना बोलते हैं जनरली जो लोकल लैंग्वेज होता है उसमें, और उससे हम निकाल के यूज करते हैं इसको खाना बनाने में। तो एफडीए अप्रूवल जो है एडिबल मस्टर्ड सीड ऑयल का, वो वन ब्रांड अप्रूव किया उन्होंने, जो कि लो यूरिचिक और एसिड और कल्टीवार में यूज किया जा सकता है। बाकी जो जितने भी नॉर्मल जो mustard oil है उनको उन्होंने बैन कर रखा है। तो ये इन्होंने कंटिन्यूस एफर्ट लगाया है mustard oil को सेव करने के लिए कंजम्पशन में। तो फाइनली हम किस इस चीज़ पे ये पहुँचे हैं, इस निष्कर्ष पे पहुँचते हैं, इस कंक्लूजन पे पहुँचते हैं कि सोयाबीन ऑयल जो है एक बेटर alternative है mustard oil का। और जो ग्लोबल इनिशिएटिव है वो वो सेफ्टी बढ़ाने का या एफडीए का अप्रूवल जो है, जिसको कि बहुत सारी कंट्रीज देखती हैं, तो वो वो उस चीज़ के लिए हमें जो साइंटिफिक एक एक कम्युनिटी है उसको आगे आने की ज़रूरत है और specific edible mustard seed oil create करने की ज़रूरत है, जिसमें कि एक alternative आपका कनोला का भी है। तो आज के लिए इतना ही। Thank you, thank you very much.